इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Fositive 4G Injection यानि की Fositive 4G Injection एक Antibiotic दवा है जिसका उप्योग आपके शरीर में जीवानू संक्रमन के इलाज के लिए किया जाता है. यह मूत्रपध, फेफडे, यानि की जैसे निमोनिया, हड्डियों, मस्तिश, यानि की जैसे मेनिंजाइटिस और रख के कुछ संक्रमनों में प्रभावी है. हाला कि इसका उप्योग केवल तब किया जाता है जब अन्निसामान्य एंटिबाउटिक दवाओं का उप्योग नहीं किया जा सकता है. फोसिटिव 4G Injection बैक्टीरिया को मारता है, जो आपके लक्षनों को सुधारने और संक्रमन को ठीक करने में मदद करता है. यह एक स्वास्थि देखभाल पेशेवर की देखरेख में एक नसमे ड्रिप यानि की अंतहशरा जलसे के रूप में दिया जाता है. आपका डॉक्टर आपके लिए सही खुराग तै करेगा. आपको अपने चिकित सक्द्वारा निर्धारित कारिक्रम के अनुसार नियमित रूप से समान अंतराल पर इस दवा का उप्योग करना चाहिए. किसी भी खुराग को न छोड़ें और बहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोस पूरा करें. दवा को बहुत जल्दी बंद करने से संक्रमन वापस आ सकता है या बिगर सकता है. इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में इंजेक्शन साइट की प्रतिक्रियाएं यानि की दर्द, सूजन या लालिमा योनी में सूजन और पेट दर्द शामिल हैं. कुछ लोगों को इंजेक्शन के स्थान पर अस्थाई लालिमा या दर्द हो सकता है. ये दुश प्रभावाम तोर पर हलके होते हैं, लेकिन अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या वे आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक चलते हैं. इसका उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको किसी एंटिबाउटिक से अलजी है या आपको लीवर या किड्नी की कोई समस्या है. गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इसका इस्तिमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए. यह दवा आपको नींद और चक्कर आ सकती है. ये लक्षन होने पर वहन न चलाएं. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.